हेलो एवरीबॉडी, आज हम खेल रहे हैं दोबारा से Ranch Simulator. तो लास्ट एपिसोड में हमने खाने का फीडर बनाया था और पानी का फीडर बनाया था, जो कि काफी ज्यादा महंगा बना था। ये जो बड़ा सा पंखा दिख रहा है, डेढ़ सौ मेटल खर्च हुआ है इसके अंदर। डेढ़ सौ मेटल मतलब पंद्रह सौ डॉलर सिर्फ और सिर्फ मेरे को ये ये सड़ा हुआ पंखा बनाने के लिए लग गया। और ये ग्रैनरी बनाने के लिए अलग से खर्च हुआ है एक सौ पच्चीस मेटल और कुछ प्लैंक्स, नहीं प्लैंक्स नहीं सीमेंट लगा है पचास किलो, और दो सौ डॉलर अलग से खर्च हुए है क्योंकि ये सड़े हुए डिब्बे के अंदर खाना भी तो रखना था, तो दो सौ डॉलर का खाना आया। अभी मेरे पास में सिर्फ और सिर्फ दस डॉलर बचे और चौबीस सौ सत्रह डॉलर का हम पर कर्ज है। बट एक चीज़ बताऊँ, ये दोनों चीज़ बनाना ना वर्थ था, क्योंकि अब मेरा ना बहुत ज़्यादा टाइम बचेगा। क्योंकि पहले ये छोटी सी बाल्टी के अंदर सात लीटर पानी आता है, सोचो अपने को मुर्गी को भी खाना देना है, मैनुअली जाकर पिक्स को भी खाना देना है, उसके बाद में घोड़े को भी खाना देना है, अब तो गाय लेके आ गए, गाय को भी खाना देना है। तो ये पंखा और ये फीडर लगाने से अब अपना टाइम काफ़ी ज़्यादा बच जाएगा। और रही बात खाने की, तो छोटी सी गाड़ी के अंदर मेरे को बार बार जनरल स्टोर जाकर थोड़े बहुत बैग उठा के लेके आने पड़ रहे हैं, क्योंकि गाड़ी के अंदर अपनी जो छोटी वाली गाड़ी थी उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ छः या आठ बैग कुछ आते, तो जैसे जानवर बढ़ते जा रहे थे तो खाना बहुत ज्यादा लगता जा रहा था, इसीलिए मैंने पहले बना दिया। साथ ही साथ लास्ट वाले एपिसोड में हमारे पिग्स के कुछ एक्स्ट्रा बच्चे हो गए। तुम्हें याद है हमने सिर्फ और सिर्फ चार मेल पिग्स लेके आए थे, नहीं दो मेल और दो फीमेल पिग्स लेके आ गए थे। उन लोगों ने इतनी बड़ी फौज रेडी कर दी है। पहले अपने पिग्स को छह बच्चे हुए थे, उसके बाद में और छह बच्चे हो गए और वो बच्चे भी काफी ज्यादा बड़े हो गए। तो तुम लोग एंजॉय करो, खाओ पियो, मस्त रहो, तुम्हें और क्या चाहिए। जब मेरे को जरूरत पड़ेगी तुम्हें लेकर चला जाऊंगा। अब रही बात गाय के बार्न हाउस की, अपने डेयरी प्रोडक्शन की, तो यहाँ पर अभी फ़िलहाल में सिर्फ और सिर्फ एक गाय है जिसको मैंने ना खाना दिया हूँ ना पानी दिया हूँ। तो पहले मेरे को इसका खाने और पानी का जुगाड़ करना है, क्योंकि अच्छे से खाना खाएगा पानी पिएगा तभी तो ढेर सारा दूध देगा, और फिर दूध देगा तो उससे चीज़ बनेगा, और फिर चीज़ बनेगा तो वो बर्गर वाली शॉप पर बिकेगा, फिर वहाँ पर बिकेगा तो अपने को पैसा आएगा, समझे। तो ये छोटे सा साइंस था। अभी यहाँ पर 16 प्लैंक इधर, 16 प्लैंक इधर, मतलब मेरे को अभी 32 लॉग्स चाहिए। 32 लॉग्स लेकर आएंगे तो 32 के अपने को नहीं, यस 32 लॉग्स के प्लैंक्स बनेंगे, 32 नहीं 16 लॉग्स लेके आएंगे तो 32 प्लैंक बनेंगे। यस ये ये था, थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो गया था, सॉरी आपको वीडियो के बीच डिस्टर्ब किया। बट मेरे को आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बतानी है इन्वेस्टमेंट के बारे में। आपको याद है कुछ एपिसोड पहले मैंने आपको सजेस्ट किया था एम स्टॉक के बारे में, जो कि एक स्टॉक ब्रोकर है, और इसे पर्सनली मैं खुद यूज करता हूँ इन्वेस्टमेंट के लिए, क्योंकि आपको पता ही है हर कुछ दिन में मेरे को न्यू न्यू इक्विपमेंट्स लगते रहते हैं, तो काफी मोटा खर्चा होता रहता है। तो अगर आप अपने पैसे स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने का सोच रहे हो तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में एम स्टॉक का लिंक दे दिया है, आप इसे वहां से डाउनलोड कर सकते हो। अब ये जान लेते हैं कि मैं आपको एम स्टॉक क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपको वाइड रेंज मिल जाती है, ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं, जैसे कि stocks, Future and option, currency market, mutual fund, IPO etcetera. M stock की सबसे खास बात यह है कि ये एक ज़ीरो ब्रोकरेज प्लेटफॉर्म है, जहां पर आपको कोई ब्रोकरेज देना नहीं पड़ता for executing any trades and investments, जहां पर अदर ब्रोकर्स को आप ब्रोकरेज के नाम पर एक मोटी अमाउंट पे कर देते हो। अपना डीमेट अकाउंट एम स्टॉक के साथ ओपन करने के लिए आप इनके ट्रिपल नाइन वाले प्लान के साथ ऑप्ट कर सकते हो, जहां पर आपको कोई ब्रोकरेज देना नहीं पड़ेगा अक्रॉस ऑल सेगमेंट्स। एडिशनली आप इनका ऑप्शनल ट्रिपल नाइन वाला प्लान भी ले सकते हो, जिससे आप ब्रोकरेज के साथ ई एम सी यानी एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस से भी छुटकारा पा सकते हो फॉर लाइफ टाइम। एम स्टॉक पर आपको one click order placement, super fast order execution भी कर सकते हो। With four star app rating, M Stock is a one stop finance solution. पिछले एक साल में एम स्टॉक ने अपने साढ़े आठ लाख क्लाइंट्स का एक सौ पैंतालीस करोड़ का ब्रोकरेज बचाया है। तो आप किस बात के लिए रुके हो? मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में एम स्टॉक का लिंक दे दिया है। तो आज अपनी ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट जर्नी स्टार्ट कीजिए विद एम स्टॉक। हमने लास्ट वाले एपिसोड में ये ट्रक भी परचेस किया था। कुछ लोग के कमेंट थे लास्ट एपिसोड में कि ट्रक परचेस करने से अच्छा, नहीं ये कमेंट नहीं था, नूब ये ट्रक परचेस करने से अच्छा अगर वो बड़ा वाला जानवर का ट्रेलर परचेस कर लेते तो वो ज़्यादा बेटर होता, वो ज़्यादा सस्ता था। तो सुन ले नूब, ये वाली गाड़ी इसलिए परचेस किया हूँ क्योंकि वो जो बड़ा सा ट्रेलर है वो मेरी छोटी वाली गाड़ी नहीं खींच सकती, उसके अंदर उतनी ताकत नहीं है। अभी वो जो अपने दद्दू बैठे हुए उनको पेट्रोल का टैंकर अपने को देना है, पेट्रोल पंप से उठाना है और उनके यहाँ जाकर देना है, जिसके बदले में सौ डॉलर वो अलग से मिलने वाले, वो बात अलग है। बस मेरे को इतना कहना है वो छोटी वाली गाड़ी बड़ा वाला ट्रेलर नहीं खींच सकती, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी, इसीलिए मैंने सीधा ये गाड़ी पे इन्वेस्ट किया। वो अभी अपने को बहुत दिन तक ना टेंशन नहीं रहेगा क्योंकि ये बड़ी वाली गाड़ी ट्रेलर आराम से और ईजिली खींच लेगी, तो कुछ दिन तक तो अपना काम इसके अंदर हो जाएगा। Let's go, अब चलते जाकर सोलह लॉग्स लेकर आता है। और आज ना दिन की शुरुआत थोड़ी सी लेट हो रही है, अभी शाम के बज रहे हैं सोलह बज के सोलह मिनट। यार दो मेटल पड़ा हुआ ना, मेरे को इसको रखने दो इधर। और अभी अपने को शोरूम जाकर वो कार भी अपनी लेकर आनी है, छोटी वाली अपनी जो बग्गी है वो शोरूम के बाहर ही खड़ी हुई है कल से। और अभी कुछ देर पहले मैं दोनों ऑयल रिग जाकर आया हूँ, दोनों भी ऑयल रिग में ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सेवन ऑयल जमा हुआ है, मतलब पाँच सौ डॉलर के करीब वहाँ पर पैसे अभी अपने रखे हुए हैं। उसका अभी इतना ज़्यादा नीड नहीं है, पहले जो बेसिक काम है वो कंप्लीट करते हैं, उसके बाद में जाकर ऑयल बेचेंगे, क्योंकि रात भर में तो अच्छा खासा ऑयल वहाँ पर ना जमा हो जाएगा। और अभी अपने को ना एक किचन भी रेडी करना है अपने दोनों बांध के बैक साइड में जो खुली जगह दिख रही है, एग्जैक्ट बांध के पीछे अपने को किचन रेडी करना है, क्योंकि वहाँ पर फिर डेयरी प्रोडक्शन का काम होगा और उधर साइड में मीट का भी प्रोडक्शन का काम होगा, मतलब वहाँ पर सॉसेज वगैरह वो सारी चीज़ें भी बनेगी और हम चीज़ भी बनाएंगे। तो किचन ना थोड़ा सा बड़ा मैं बनाऊँगा, क्योंकि वहाँ पर फिर चीज़ स्टोर करने के लिए वो बड़े बड़े कैबिनेट भी बनाने पड़ते हैं। और गाय तो खरीद के लेकर आ गए हमने, उसके लिए अभी अपने को कंटेनर चाहिए, फिर दूध निकालने के लिए एक मशीन आती है वो भी परचेस करना है, वरना मैनुअली करेंगे ना तो मैनुअली बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। एक मन ना मेरा ये भी कर रहा है कि थोड़ा बहुत और पैसे का जुगाड़ करूँ, कम से कम छः सौ डॉलर का करूँ और दो और फीमेल पिग ना मैं लेकर आ जाऊँ अपने घर, क्योंकि दो मेल तो अपने पास ऑलरेडी है और चार फीमेल हो जाएगी तो फिर तो भाई फुल अनलिमिटेड मीट चलेगा। जितना हमने ऑयल रिग के अंदर पैसा नहीं कमाया ना, उससे ज़्यादा तो हम ये मीट के अंदर ही पैसा कमा लेंगे। और लोन का क्या है, लोन का देखा जाएगा, लोन को भरते रह गए। अभी मेरे को चाहिए लेटेस्ट वाली मशीन, यही है ना, लेट्स गो। बट इसके अंदर पेट्रोल है, चलो हो जाएगा, इतने पेट्रोल के अंदर अपना काम हो जाएगा। दो मशीनें इसलिए नहीं लगाया क्योंकि जो ओल्ड वाली मशीन है अपनी वो बहुत ज़्यादा स्लो स्पीड से काम करती है, मतलब वहाँ पर एक लॉग कट होता है जब तक ये नई वाली मशीन पर ना तीन लॉग के प्लैंक्स बन चुके होते हैं। ऑल राइट, तो सारे लॉग्स के प्लैंक्स बन चुके हैं, मशीन को करते हैं बंद। यहाँ पर हाँ जितना अपना रिक्वायरमेंट था मैंने सारी गिन के लेके आया, तो दोबारा से गिनने की ज़रूरत ही नहीं है, कोई सेंस ही नहीं बनता। नूब वाली हरकतें मत क्या कर। टोटल चार स्टैक रेडी हो गए। मेरी प्यारी गाय तेरा खाना आने वाला है, बस एक मिनट की और बात है। इसको रख दो बीच में ना, अड़चन कर रही है। दरवाज़ा खुला है ना, देखना भाग कर आएगी इधर। वो आ रही है नहीं आ रही है। तेरे दरवाजे के पास आने से पहले मैं तेरा खाने का फीडर रेडी करूंगा, जिसको देखकर तू खुद ही पलट जाएगी। ऐसे अगर डायरेक्ट तुम बाहर जाओगे ना तो दिक्कत हो जाएगी, समझे? चुपचाप से अंदर रहो। और यहाँ पर फीडर बनते के साथ भाई इसके अंदर खाना भी आ गया, यहाँ पर पानी भी आ गया। घूमो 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 फिरो, ऐश करो, मजे करो। चलो फटाफट से ना किचन का ब्लूप्रिंट रेडी कर दे, तो गाड़ी को इधर ही रहने देते हैं। ये कुआं लुक के लिए थोड़ा सा अच्छा लग रहा है तो इसको रहने देते हैं, वैसे तोड़ूंगा तो हट भी जाएगा। यहाँ पर ना थोड़ा सा ढंग का अपने को अब किचन रेडी करना है, ठीक है। मेरे को ज़्यादा कोई फैंसी किचन नहीं बनाना, डिसेंट वाला किचन बनाना है, ठीक है, जहाँ पर अपना काम हो जाए बस। तीन चार और ये पाँच, ठीक है, पाँच उसका वो बनाते हैं भाई। इसके अंदर तो बहुत अभी मटेरियल लग जाएगा। सिर्फ आजू बाजू की दीवार बनाऊंगा और फ्रंट और बैक साइड दोनों जगह से खुला रखूंगा मैं, ताकि कभी गाड़ी आई यहाँ पर खड़ी हो जाए, कभी गाड़ी आई यहाँ पर खड़ी हो जाए, सिंपल। और यहाँ पर नॉर्मल वाली दीवार नहीं लगा रहा मैं, इधर लगाऊंगा मैं विंडो, ठीक है। तीन विंडो सफिशेंट है, इतना किचन बस होगा। अगर एक्सटेंड करना होगा ना, नीड रहेगा तो हम और एक्सटेंड कर लेंगे, बट फिलहाल में ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया। इतना सफिशेंट है। एक एक को भाई छः प्लैंक, छः प्लैंक, इसके लिए तीन तीन प्लैंक, बहुत ज़्यादा ही प्लैंक लग रहे हैं। और यहाँ पर अपने को रैंप भी बनाना है, या फिर रैंप बनाऊँ नहीं बनाऊँ, कभी एक्सटेंड करना पड़ा तो वैसे यहाँ से तो एक्सटेंड करेंगे नहीं, तो इधर साइड में अपन रैंप बना सकते हैं ना, इधर रैंप लगा देता हूँ। ऐसे ना अच्छा नहीं लग रहा, नीट एंड क्लीन होना चाहिए बिल्कुल। बट ये इतनी सी जगह पर, मतलब इसकी हाइट छोटी है ना, तो यहाँ पर रैंप भी नहीं लग रहा भाई, इधर रैंप भी नहीं लग रहा, पता नहीं क्यों। और एक चीज़ ऊपर का तो छत बनाया नहीं, बताओ मैंने। छत बनाते हैं कुछ इस टाइप का, ठीक है, नॉर्मल वाला छत नहीं बनाना, थोड़ा सा घर को अपने को खूबसूरत बनाना है। बट वो तो बनने के बाद में पता चलेगा हमने कितना ज़्यादा खूबसूरत काम किया है। <laughs> इतना I guess sufficient रहेगा। बस यहाँ पर आएगी मिडल में एक वॉल, ठीक है, इधर साइड में एक वॉल, इधर साइड में एक वॉल। यार मेरे को इधर ये वाला रूफ लगाना है, बट ये पता नहीं लग क्यों नहीं रहा। ऐसे अगर करके लगा रहे ना, ऐसे लग जा रहा है वो। क्या करूँ, ऐसा डिजाइन कर दूँ क्या फिर? है ये डिजाइन भी काफी ज्यादा सच्ची में भी सही लगेगा। हाँ किचन के हिसाब से ये काफी ज्यादा तगड़ा लग रहा है। यस यस यस, बट रुक जाओ, ये पहले ना पीछे की जो ब्लूप्रिंट लगी हुई है मैं ये हटा देता हूँ, इसके अंदर इतना मजा नहीं आ रहा। घर अपना सच में बहुत ज्यादा खूबसूरत लगेगा भाई, एक बार जब पूरा बन जाएगा ना, चार चांद आ जाएंगे अपने घर पर। बट ये किचन बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत लगने वाली है अभी अपने को।
Early the next morning.
All right, तो हो चुकी है प्यारी सी सुबह। रात को पता नहीं कुछ तो ग्लिच हुआ था, रूफ मिल ही नहीं रहे। पता नहीं शायद से सोकर उठने के बाद में ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी या फिर नहीं। मैं कब से रूफ ढूंढ रहा हूँ, ठीक है। छत मेरे को जो नॉर्मल वाली छत चाहिए ना, वो पता नहीं कहाँ चलेगी है। बस ये वाली छत दिख रही है, क्रॉस वाली, स्ट्रेट वाली मेरे को चाहिए, बट वो स्ट्रेट वाला मिल ही नहीं रहा, पता नहीं कहाँ गया। पहले सोचा ये वाला रूफ लगा दूँ, ठीक है। देखो तुम्हें बताता हूँ, ये वाला रूफ लग गया पूरा, डबल डबल कनेक्ट कर दिया इसको। इधर से भी ये डबल डबल कनेक्ट हो गया, ठीक है। अब रही ये बीच का स्पेस खाली रह गया, यहाँ पर अब मैं क्या लगाऊंगा, ये लगाऊंगा ना, ये कनेक्ट ही नहीं हो रहा, पता नहीं क्यों, ये ब्लूप्रिंट ही नहीं लग रही है, लगेगा कहाँ फिर। इसके अलावा दूसरा कुछ ढूंढ रहा हूँ तो वो भी नहीं मिल रहा, ये कोई बात ही नहीं भाई। हटा रहा हूँ मैं ये पूरा का पूरा हटा रहा हूँ, खूबसूरत बनाने जा रहे हैं, कुछ हो ही नहीं रहा। जो पहले वाला डिजाइन था चुपचाप उस पर स्टक रहते हैं। मैंने ना कुछ दीवार ऐसे लगाए और ऐसे करके ना जुगाड़ लगा देते, इसको एक में एक चिपका देंगे। वैसे जुगाड़ से याद आया, एक सेकंड, अगर मैं नीचे का तोड़ूंगा ऊपर की भी ब्लूप्रिंट गायब हो जाएगी यार। मतलब यहाँ पर दीवार बनाना जरूरी है। चलो ठीक है, बना लेते हैं दीवार, कोई बात नहीं, बीच में से रख लेंगे हम एंट्रेंस। बट इतना सा ये छोटा सा किचन बनाने के लिए घंटों निकलने वाले हैं अभी। अब यहाँ से बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा ये पूरा का पूरा फाउंडेशन। और मैं सोच रहा था बीच का खाली छोड़ दूं, बट यहाँ पर भी ना डोर फ्रेम वगैरह वो लगाना ही पड़ेगा, वरना ये ऐसे अजीब दिखेगा, इसके अंदर मज़ा नहीं आएगा ना। फिर डोर फ्रेम लगा ही देते हैं दोनों साइड में, अब क्या ही कर लेंगे, इसके ऊपर डाल देंगे फिर वो वाली छत जो इतनी देर से हमें परेशान कर रही थी। अब तेरे को क्या चाहिए है, तेरे को इधर से क्या लगेगा नहीं है बताओ, इधर से अब ये लग नहीं रहा, क्या हो गया गेम को क्या पता। चलो ठीक है, ये अपना खूबसूरत सा काफ़ी ज़्यादा बड़ा किचन सच में भी रेडी हो गया है। अब चलते हैं जाकर वुड कटाई करते हैं, क्योंकि उसके अंदर कम से कम कम से कम कम से कम एक घंटा निकल जाएगा। जानवर लोग तुम लोग जागे हो ना, हैं, खा रहे पी रहे हो ना, अंडे दे रहे हो क्या मेरे को वो बताओ। अब ये इसको क्या हो गया, मेरा बंदा ऐसे क्यों दिख रहा है ये? ये देखो ये एक नया ग्लिच हो गया। रुक जाओ, मेरे को गेम सेव करके ना वापस आने तो गेम सीधा टू डी थ्री डी में हो गया भाई। एफ पी पी से टी पी पी में कन्वर्ट हो गया था ये। बाकी एवरीथिंग is गुड, ठीक है, मेरे को ये वाली मशीन भी लगेगी और जेरी कैन भी लगेगा। अभी मैं जा रहा हूँ पैदल पैदल, पहले वो छोटी गाड़ी उठा के लेके आते हैं वहाँ से, और अगर उसके अंदर तेल कम रहेगा ना जेरी कैन में तो जेरी कैन की टंकी भी फुल करके आते हैं। अभी जस्ट दौड़ते दौड़ते मेरे दिमाग में एक चीज़ आई, देखो अभी ऑयल तो काफ़ी सारा जमा हो गया, ठीक है। लॉक्स के प्लैंक्स बनाने से अच्छा जो अभी हमारे पास में ऑयल बेचने के बाद में पैसा आएगा वो पैसे से सीधा सीधा रेडीमेड प्लैंक्स खरीद ले क्या, महंगा पड़ेगा अपने को किचन बहुत ज़्यादा, बट अपना ना टाइम काफ़ी ज़्यादा बच जाएगा। चलो ठीक है, मैं यही कर रहा हूँ अभी। जो भी ऑयल है सीधा सीधा बेचेंगे, जो भी पैसा आएगा उससे रेडीमेड प्लैंक खरीदेंगे, किचन रेडी करेंगे। किचन रेडी करना मेन टास्क है, और एक न्यू गाय भी परचेस करना ये भी मेन टास्क है। जाते जाते बस ना थोड़ी सी टंकी फुल कर लेता हूँ मैं, जेरी कैन मेरा खाली हो गया ना, क्योंकि अब देखो ये कुछ नया ग्लिच हो गया है, अब ये रिफ्यूल नहीं हो रहा, पूरा ग्लिच से भर गया है गेम। पता नहीं पहले एक ग्लिच नहीं होता था गेम के अंदर, एक भी ग्लिच नहीं होता था, अब पता नहीं गेम को क्या हो गया है, कौन की किसकी टट्टी सूंघ लिया है नहीं पता, दिमाग खराब होता है भाई। अब पिछले तीन चार दिन से तो बहुत ज़्यादा ही बग्स और ग्लिचेस आ रहे हैं। 44 लीटर तेल, very very nice, let's go. 44 litre तेल मतलब 440 डॉलर कैश। मैं ये दोनों भी बैरल को इधर ही रख रहा हूँ, और बाद में ये जो दो बैरल है ना, क्योंकि हार्डवेयर स्टोर तो हम बार बार जाते रहते हैं ना, तो वहीं पर ये दोनों बैरल वहाँ पर ही रख देंगे, टेंशन ही नहीं। यहाँ पर ना शायद से 48 49 लीटर हो गया होगा, क्योंकि पहले जब मैंने चेक किया था ना दोनों जगह सेम प्रोडक्शन हो रहा था। नहीं यार इधर भी इतना होने के बाद में 44 लीटर ही है तेल। चलो ठीक है, 800 डॉलर की ये कमाई हो गई बिल्कुल मुफ्त में। FINALLY अपनी लोकेशन पर आ गए। 800 डॉलर तो हम कभी भी बना रहे भाई इसके आराम से। 800 डॉलर देखा, 880 डॉलर। अब मैं सीधा सीधा ना प्लैंक परचेस कर रहा हूँ। एक दो तीन चार आठ आ रहे हैं ना, बत्तीस डॉलर के आठ प्लैंक्स पड़ रहे हैं। मैं बहुत सारे परचेस कर रहा हूँ, मेरे को नहीं पता, मैं बहुत सारा पैसा इसके अंदर डाल रहा हूँ, ठीक है। छः सौ चालीस डॉलर, सात सौ डॉलर ले ले, चल सात सौ डॉलर मैं इसके अंदर पर पे कर रहा हूँ, मेरे को टेंशन नहीं चाहिए। किचन बनाना है आज कुछ भी करके। और अभी ये जो दो बैरल पड़े ना, ऐसी की तैसी भाई बैरल की रखो इधर, बाद में उठा कर लेकर जाएंगे। और इतने सारे जो है ना, एक काम करता हूँ, ये जेरिकन को भी यहीं पर ठूस देते। इतने सारे plank I guess I guess I guess आ जाने चाहिए एक बारी में, तो बहुत बढ़िया काम हो जाएगा। ये पांच स्टैक कितने परफेक्ट लगे ना गाड़ी के अंदर, ऐसा लग रहा है खास उसी के लिए बने हो। I guess मैंने पूरे के पूरे स्टैक एक ही गाड़ी के अंदर, मेरे को लगा नहीं था कि पूरा का पूरा माल इसी के अंदर आ जाएगा, बट अब लेला एडजस्ट कर लिया है। और अगर मैं बैरल को भी इसके ऊपर रख दूँ ना, कैसे कुछ जुगाड़ करके कहीं से आ जाए बस बैरल इसके ऊपर।
आ रहा है, आ गया आ गया आ गया, एक बैरल तो आ गया। बैरल के ऊपर अगर बैरल रख दूंगा, देख रहे हो जुगाड़ करने से कितना फायदा होता है। बैरल के ऊपर बैरल तो आ ही जाएगा ना। अरे बस हो गया भाई, बस हो गया। छोटी सी गाड़ी के अंदर राइट में जेरी can लगा हुआ या, अरे मेरे को लगा ही था ये बैरल का सीन होगा, हवा में ही रुक गए। चलो ठीक है, बाद में आकर लेके जाएंगे। मेरे को अंदर ना थोड़ा थोड़ा डाउट था ही, बट कोशिश करी हमने जुगाड़ से जमाने की। बड़ी गाड़ी लेकर नहीं आया हूँ मैं, उसके अंदर से ज़्यादा स्टैक इसके अंदर आ जाते हैं। वो सिर्फ लोड खींचने के और बड़े बड़े जानवरों को लोड करने के काम की गाड़ी है। I hope यार इतने प्लैंक्स के अंदर अपना काम हो गया ना। और अभी कुछ दिन तक, कम से कम दो से तीन दिन तक कम से कम कोशिश करूंगा मैं ऑयल में से ज़ीरो रुपये निकालूं। जो भी अपने को पैसा चाहिए वो अपने पिग से, मुर्गी से और गाय का दूध बेच देंगे, अंडे बेच देंगे, हंटिंग कर लेंगे, वहीं से पैसे का जुगाड़ कर लेंगे। दो तीन दिन ना ज़रा वो पैसा सेव होने देते हैं, क्योंकि अब कितना कर्जा है अपने पे, दो हज़ार तीन सौ थर्टी थ्री डॉलर का स्टील हम पर अभी भी कर्जा है। Very very nice, let's go. फटाफट से पहले फाउंडेशन का काम रेडी करा जाएगा, उसके बाद में दीवारें, पहले फाउंडेशन बनेगी ना। हाँ, गाड़ी ऐसे नज़दीक में खड़ी हो जाए तब ज़्यादा बेटर है। क्या स्पीड स्पीड में भाई फाउंडेशन का काम रेडी हो रहा है, वेरी नाइस। ज़्यादा टाइम लग रहा बट सात सौ डॉलर लग गए। देख रहे हो सात सौ डॉलर में कितना बना, कुछ नहीं बना। पूरे स्टैक अपने सिर्फ और सिर्फ ज़मीन के अंदर ही घुस रहा है, बस सिर्फ और सिर्फ ज़मीन के अंदर घुस रहा है। चार प्लैंक के अंदर ये या फिर छः प्लैंक के अंदर भी अपना काम हो जाता ना तो मस्त था, बट चलो कोई ना, अब क्या ही कर सकते, जितने में भी हो रहा है हो तो रहा है। एक चीज़ ये कर सकता हूँ मैं अभी कि ना पूरे बेस को रेडी करने से अच्छा मैं सीधा सीधा ना, देखो तुम्हें बताता हूँ, यहाँ तक तो फाउंडेशन रेडी हो गया। अरे ना इधर सिर्फ और सिर्फ दो स्टैक ना, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, बचे कुचे के अंदर जो दीवारें हैं मतलब वो कम उसके अंदर रेडी हो रही है ना, तो उसका इतना ज़्यादा सीन नहीं। I hope थोड़ा बहुत तो हो जाएगा काम। डोर फ्रेम रेडी, इधर का डोर फ्रेम रेडी, ठीक है। अब बस बाकी की दीवारें बनानी है, दीवारों का काम तो ईजीली हो जाएगा। देखो इतने लकड़ी के अंदर तो I guess हो जाए तो बढ़िया है भाई, बहुत अच्छी बात होगी, बट मेरे को नहीं लगता होगा, बट हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, हम थोड़ी बहुत लकड़ी है यहाँ वहाँ से लेके आ जाएंगे। टाइम बचाने के लिए बस मैंने ये खर्च किया, वो मूड मेरा बिल्कुल भी नहीं था कि सात सौ डॉलर उठाकर सीधा इसके अंदर ही डाल दूँ मैं, बट चलो कोई ना, चलता है कभी कभी थोड़ा बहुत। हो गया भाई, नीचे का पूरा बेस रेडी हो गया, सिर्फ और सिर्फ अपने को करना है अभी छत का काम कंप्लीट, ठीक है। इधर रैंप भी लग जाता ना तो मस्त काम होता यार, बट रैंप लगा नहीं, चलो कोई ना। ये बीच का ना मेरे को ऐसा लग रहा है शायद से ना खुला ही रहेगा, चलो खुला भी रहेगा तो कोई सीन नहीं है। अंदर लाइटें भी लगानी पड़ेगी, भूल गया था मैं, देखो अंदर लाइटें भी लगानी होती है किचन के अंदर। अब सिर्फ अपने पास में दो स्टैक पड़े हुए हैं, बस सिर्फ और सिर्फ दो स्टैक, जिसके अंदर मेरे को नहीं लगता कुछ होने वाला है। तीन चार दीवारें बनेगी बहुत से बहुत, उससे ज़्यादा तो और कुछ नहीं होने वाला। ऊपर के लिए भी तीन ही प्लैंक्स लग रहे हैं अपने को। चलो ठीक है जो भी है, इसको पहले ही उतार के इधर रख लेता हूँ। रैंप नहीं है ना तो मेरे को अंदर आने जाने के लिए बहुत दिक्कत हो रही भाई। कहाँ से दीवार रेडी करें, पहले इधर से दीवार रेडी करते हैं ना, ये अपने मुंह के सामने रहेगी ना तो अच्छा लगेगा। होगा भाई कंप्लीट होगा। इसको भी छः छः वो लग रहे हैं। इतना तो रेडी कर लिया है, बाकी इतना छोड़ दो। इधर के लिए ब्लूप्रिंट है, यहाँ के लिए मेरे को और जाकर लकड़ी लेकर आनी पड़ेगी। और हाँ इधर सीढ़ी लग गई भाई, चलो ये वाला प्रॉब्लम सॉल्व हो गया अपना। पहले ना इधर सीढ़ी बैठ नहीं रही थी, अब लग गई भाई, अब टेंशन नहीं, अब सीधा अंदर घुस जाएंगे अपन। सीढ़ी कितनी उसकी बनेगी, पांच प्लैंक्स की। हर एक चीज़ कितनी ज़्यादा महंगी है। इधर साइड में मैंने दो दो विंडो बनाने चाहिए थे, बट हमारा प्लान ये था ही नहीं ना, हमारा प्लान कुछ और था। इधर की तीन विंडो, इधर की तीन विंडो भी सफिशिएंट है, प्रॉब्लम नहीं है, सीन नहीं है, चलो हो जाएगा। चलो अब जो भी गाड़ी है अपने पास में निकलते जाकर ज़रा ठाए ठाए करते हैं और पैसा कमा के आते हैं। टोटल हमारे पास में अभी बुलेट्स है थर्टी एट, जो कि बहुत ज़्यादा भाई, बहुत ज़्यादा बुलेट्स है। इधर फुल करने की ज़रूरत है या फिर हाँ फुल करने की ज़रूरत है। ए लो भाई फुल कर दिया। सेवेंटी सेवन डॉलर और यहाँ भर दिए। मेरे पास में अब सिर्फ और सिर्फ तेईस डॉलर पड़े हुए हैं बस, सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी थ्री डॉलर। एक बार ज़रा गिनती कर लेते हैं हम, एक दो, यहाँ पर ये तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, बारह ही बच्चे हैं अभी अपने पास में, ज़्यादा नहीं हुए ये। शायद से हो सकता है एक दो दिन के बाद में और हो जाए। छः सौ डॉलर का टारगेट है, छः सौ डॉलर करने हैं मेरे को, जब तक ये पिग हक के बच्चे हमारे बड़े होते रहेंगे और बड़े वाले पिग और ज़्यादा वो करते रहेंगे। Let's go, जो भी मिलेगा बस पीटे जाएगा और कुछ नहीं। या फिर एक मन ये भी कर रहा है कि मैं किचन का काम पूरा पहले कंप्लीट कर ही लूँ। यार पहले किचन का काम कंप्लीट कर लेते हैं हम, रुक जाओ। एक ये छत के लिए थोड़ा बहुत चाहिए ना, आ, ए ले ये एक और छत रेडी हो गया। अभी अपने को टोटल कितने प्लैंक्स चाहिए उसकी गिनती कर लेता हूँ, ठीक है। छः बारह अठारह चौबीस तीस, ठीक है। तीस प्लैंक अपने को सिर्फ एक साइड क्लियर करने के लिए लगेगी, उसके बाद में ऊपर का तो सीन नहीं है। ऊपर का मैं थोड़ी देर के लिए खुला भी रखूंगा ना लाइट वगैरह वो आने के लिए, तो भी इतना ज़्यादा सीन नहीं है। तीस ये और छः ये, छत्तीस प्लैंक्स अपने को चाहिए अभी फ़िलहाल में। Let's go. छत्तीस प्लैंक लाने के लिए हार्डली बीस मिनट। या बैंक वाले अपने को और लोन देंगे क्या? रुक जाओ मेरे को चेक करने दो। गाड़ी तो निकाल ली अपन ने, एक बार बस बैंक जाकर चेक कर लेते हैं, और अगर दे दिया ना उन्होंने लोन और ज़्यादा तो अच्छी बात होगी। मेरे को लगता तो नहीं है कि लोन देंगे, बट they दिया तो अच्छा है ना। पचास साठ प्लैंक और खरीद के लेके आ जाऊंगा पाँच सौ हज़ार डॉलर के। बैंक वाली मैडम मेरे घर वाले बहुत ज़्यादा बीमार है, प्लीज़ मुझे थोड़ा बहुत लोन चाहिए, मजाक नहीं कर रहा सच्ची में, टेक क्रेडिट नहीं कुछ नहीं है मेरे पास, not enough money. दे दे दे, तेरी ऐसी की तैसी तेरे को बताएगा मैं, तेरे को मैं ओ कांच लगी यहाँ पर, मेरे को दिखाई नहीं दी। खतरनाक भाई खतरनाक। चलो चुपचाप से जाकर लकड़ी तोड़ो खामोश और काम करो। अब मैं तुम्हें ना सीधा पूरे लॉग्स और लॉग्स के प्लैंक बनाकर ही मिलता हूँ, ठीक है? Bye bye.
A few moments later.
All right, तो काफ़ी ज़्यादा देर मेहनत करने के बाद में अभी कुछ इतने प्लैंक्स जमा हुए हैं और अभी सौ मशीन के अंदर अपना ऑयल ख़त्म होने वाला है, मतलब पेट्रोल ख़त्म होने वाला है। जेरी कैन लगाया था मैंने, जेरी कैन का भी काम हो गया। जेरी कैन के अंदर भी जितना पेट्रोल था ना वो सारा का सारा ख़त्म हो गया है। मैं पहले लॉग्स जमा कर रहा था, गाड़ी में डाल रहा था और सोचा था कि लॉग्स घर लेकर जाऊँ फिर वहाँ पर प्लैंक बनाऊँ। फिर मैं सोचा डबल डबल क्यों मेहनत करना, सीधा सीधा सौ मशीन यहाँ पर लेके आ गया। यहीं लकड़ी काट रहे हैं, यहीं पर उसके लॉग्स के प्लैंक बना रहे, गाड़ी में सीधा प्लैंक्स ठूसेंगे और गाड़ी लेकर चले जाएंगे। सीधा सीधा सिंपल काम, डबल डबल मेहनत करने की ज़रूरत ही नहीं। और मेरे को ऐसा लग रहा है जितने प्लैंक्स मैंने अभी जमा कर लिया हूँ ना, इसके अंदर मेरा काम हो जाएगा। मेरे को ऐसे अंदर से फील आ रहा है भाई। जितना भी अभी हमने जमा किया, अभी आखिरी का ये एक लॉग बचा है, अभी मैं और कोई पेड़ तोड़ने नहीं वाला, ठीक है। बस ये लास्ट वाला लॉग को कट करते और चलते सीधा घर, क्योंकि अभी जितने भी प्लैंक है इनके स्टैक बनाना भी ज़रूरी है। चलो ठीक है, एक और लॉग दिख गया, इसको भी वो कर लेते हैं। बस ये लास्ट है, और कुछ छूटा हमसे और कुछ भी नहीं छूटा। टे चलो मशीन कर दो बंद। भाई बहुत सारे बहुत सारे बहुत सारे कितने स्टैक हुए पहले तो वो तो चेक कर लेते हैं। मैं मशीन को एक काम करता हूँ, मशीन को लपेट कर इधर रख सकता हूँ, कहीं पर भी नहीं रख सकता मशीन को लपेटने के बाद। ठीक है चलो मशीन को इधर ही छोड़ देते हैं अभी, और जेरी कैन को ना उसके बाजू रखता हूँ क्योंकि ये नेचर के अंदर मिक्स हो गया ना, समझ नहीं आएगा फिर। चलो ये एक स्टैक रेडी, दूसरा, तीसरा, हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा, I hope हो जाएगा। बहुत है अपने पास में माल अभी। और यहाँ पर क्यों फेंक रहा हूँ मैं, सीधा इधर को अंदर ही जमा कर लेता है गाड़ी के अंदर। दिखने में तो ऐसा लग रहा था बहुत सारे प्लैंक्स होने वाले हैं, बट उतने ज़्यादा नहीं है, थोड़े बहुत ही है ये। क्या ये इसके ऊपर नहीं आने वाला है? ठीक है, इसको पैदल लेकर जाकर काम कर देंगे, कोई बात नहीं। पहले बनाते हैं ऊपर का छत, बचे कुछ प्लैंक की कुछ सीढ़ी। देखा मैंने कहा था ना ये बड़े वाले पिकअप ट्रक के अंदर उतने सारे लॉग्स नहीं आते। ये लो भाई छत का भी हो गया काम। Very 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 nice. But अभी ना किचन का सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चर रेडी हुआ है, ठीक है। ऐसे मत समझो कि पूरा का पूरा किचन हमने बना लिया। यार फिर कुछ ग्लिच हो गया क्या? नहीं नहीं नहीं, बराबर है। बचे कुछ प्लैंक की सीढ़ी यहाँ पर, एल थोड़ी बहुत प्लैंक यहाँ पर हो गया, अपना काम हो गया, कंप्लीट हो गया। अब सीन नहीं है, जितने लाए तो उसके अंदर ही अपना काम डन डना डन डन होगा भाई पूरा मामला। थोड़े बहुत मेरे पास में तो भी प्लैंक बच जाएगा। अंदर लाइट की काफ़ी ज़्यादा, मतलब लाइट ज़रूरी है इधर, वरना ना काफ़ी ज़्यादा अंधेरा रहेगा। देखो इधर मैंने सारा सेटअप कर लिया था, मैंने यहाँ से मशीन उठा कर लेके गया हूँ। चलो भाई पूरे टास्क कंप्लीट, पूरा किचन हमारा फाइनली रेडी हो गया है। अभी सिर्फ मेरे को नीड है छोटी वाली गाड़ी की, ठीक है। रॉ मटेरियल को ना मैं गाड़ी के अंदर ही रहने दे रहा हूँ। अगर मेरे को ये बड़े पिकअप ट्रक की ज़रूरत पड़ेगी तब मैं इसे पूरे प्लैंक्स उतार लूँगा मतलब। बाकी अभी तो उसको ऐसे ही रहने देते यार। अब जब निकल रहा हूँ शिकार करने के लिए तो अब ये बारिश वापस से चालू हो रही है, बहुत तकलीफ देती भाई बारिश। और एक सेकेंड, घोड़े को कल से मैंने अभी तक एक बार भी खाना नहीं दिया हूँ, क्योंकि लास्ट एपिसोड में मैंने उसका पूरा खाना पानी सब फुल कर लिया था। एक बार फिर भी नज़र घुमा लेते हैं। घोड़े तेरा खाना और पानी बराबर है क्या? हाँ पंद्रह खाना दस लीटर पानी बहुत है। तेरे स्टेट्स बताना एक बार। आ, कुछ है ढंग के? हाँ इसने खुद ही ऑटोमेटिक कितने सारे स्टेट्स बढ़ा लिए इसका, देख रहे हो। ऐसी तो घूमता रहे, ऐसे घूमता रहे। मतलब क्या मैं अगर घोड़ों को ट्रेन ना भी करूँ यार, ये क्या ग्लिच हो गया। प्लीज ये ना हो, प्लीज ये ना हो, प्लीज उतर नहीं रहा घोड़े पे से, ना ही नहीं नहीं नहीं, ये ग्लिच ना हो भाई, ये ग्लिच ना हो। जंप लगा ले, सारी चीजें कर ले। दरवाजा भी मैंने बंद किया हूँ यार, दरवाजा भी बंद किया हूँ, घोड़े पे से उतर नहीं रहा यार। ये क्या ग्लिच है यार। कार भी मेरी इतनी ज्यादा नजदीक है, मैं क्या करूँ। एक ग्लिच तो मेरे को जस्ट अभी मिला है। देखो घोड़े पर हम बैठे, सिर्फ मैं मैप ओपन करूंगा और छोड़ दूंगा ना, घोड़ा खुद ब खुद चलने लग जाएगा। ये ग्लिच हुआ था। ये देखो आपका घूमता रहेगा क्या खुद ही, है खुद घूमता रहेगा। ये ग्लिच से तो भाई फायदा हो जाएगा फिर अपना, अगर ऐसे ही चलता रहे ये इसके अंदर। मस्त काम है, रुक गया ये। देखो अब मैप खोलूंगा, बंद करूंगा, अब कुछ नहीं, अब मैं मेरे हिसाब से चला सकूंगा इसको। आ भाई उतर गया, FINALLY उतर गया, FINALLY उतर गया भाई। भाई भाई मेरी पटके हाथ में आ गई थी बहुत बुरी वाली, क्योंकि बहुत मेहनत से मैंने इतने सारे लॉक्स काटा था, पूरा पूरा पूरी वाट लग जाती। मेरे को पहले गेम सेव करने दो <laughs> भाई, मेरे को गेम सेव करने दो, मेरे को और कुछ नहीं चाहिए। गैस स्टेशन के पास चले जाएंगे तो पेट्रोल भर कर आ जाएंगे। वैसे मशीन कहाँ लेकर जा रहा हूँ, मशीन को रख कर जाते हैं। कभी गलती से ज़्यादा जानवर मिल गए तो सबकी कुटाई करने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। वेरी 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 नाइस। और स्लीपिंग बैग रख रहा हूँ मैं गाड़ी में। अभी जा रहे हैं, जहाँ जा रहे हैं वहीं के हो जाएंगे, क्योंकि बहुत सारा मीट जमा करके एक बारी में लेकर आएंगे। लेट्स गो, सैल्मोन भाई आ रहे हैं, सारे के सारे जानवर छुप जाओ भाई, कोई नहीं बचने वाला, जो दिखेगा मार खाएगा। ला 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 ला, वन टू, अरे बचा, अरे बचा, अरे बचा। आ अब हुआ है ना, तीन चार गोली खा लिया। मगर ये अंकल का टास्क कैंसिल करना पड़ेगा और फिर हंटर का टास्क लेना पड़ेगा, तब जाकर कुछ होगा। अरे इतनी मर गया है वो, फिर क्यों उसके पीछे ऐसे घुस रहा है। दिन का तीन मिनट मिल गया, दो मिनट अपना भेड़िए वाला शोरूम के बाहर भी इंतजार कर रहा है अपना। और एक हिरन भी दिख गई, वेरी नाइस। कहाँ गई? अरे जस्ट अभी थी ना यहाँ पर। हाँ ये देखो, वन टू और अरे रिलोड, वन टू और थोड़ा ऊपर मारूंगा गोली तो सीधा उसके कमर पे बैठेगी।
नहीं वेस्ट हो रही है इधर से बुलेट, दिख गई है ना अपने को, सीन नहीं है। बेचारा कितने दिन से पड़ा हुआ है, कोई इसको लेकर नहीं जा रहा, हम ही लेकर जा रहे हैं। इज्जत ही नहीं भाई भेड़ियों में इसकी। बिल्कुल आराम से जाना है, ज़्यादा शोर शराबा नहीं करना। वन टू और अरे ख़त्म। आज बहुत ज़्यादा एम मिस हो रहा है मेरे से, पता नहीं क्यों। ज़्यादा नहीं, बस दो पिक का टारगेट है। अगर एक भी अचीव कर लिया ना हमने, एक के जितने भी पैसे हो गए ना अपने पास में, हो जाएगा अपना काम। थोड़ा बहुत तो तेल आ ही गया होगा ना इधर, है इतने टाइम में। पैंतीस तेल आ गया भाई, पैंतीस, साढ़े तीन सौ डॉलर तो ये हो गए। एक पिक का जुगाड़ तो यहीं से हो गया अपना। <laughs> मैंने तुम्हें कहा था कि मैं दो तीन दिन तक नहीं निकालूंगा पैसे, आज का दिन होने तो दो, आज के दिन मतलब आज का दिन बीतेगा और कल से फिर शुरुआत होगी और फिर हम दो तीन दिन पैसा नहीं निकालेंगे। ये तो हो गया अपना काम। दो पिक और आने वाले हैं अपने घर। अभी तक बेचारे बैरल्स हवा में ही है भाई, वहीं पर फंसे हुए हैं। जगह करनी पड़ेगी मेरे को गाड़ी के अंदर अभी। एक बैरल इधर स्टॉक में, एक बैरल के अंदर सीधा ऑयल बटोरो, चलते बनो। थर्टी सेवन ऑयल, तीन सौ सत्तर डॉलर, ये तीन सौ डॉलर का पिग आ रहा है बस। और अभी फिलहाल में हमने जितना मीट बटोरा है कम से कम ये तो बेच देता हूँ, ये संभाल कर करूँगा क्या। हो सकता है आज कोई मल्टीप्लायर लगा हो तो थोड़े बहुत पैसे आ जाए तो मस्त काम हो जाएगा, है ना। कोई है multiplier, beef egg roaster meat into four मिल रहा है, चलो ठीक है, ज़्यादा कुछ है नहीं। चार सौ नब्बे डॉलर टोटल। ऑयल भी बिक रहा था यहाँ पर, बेच दिया, पाँच सौ तेरह डॉलर हो गए। एक पिक का जुगाड़ हो गया अपना। मैंने ये कूलर घर पर ही रख कर जा रहा हूँ, ज़्यादा मेरे को पसारा नहीं चाहिए अपनी गाड़ी में। बस ये जेरी कैन, स्लीपिंग बैग और ये बैरल रहने दे रहा हूँ अपने पास। यहाँ पर अभी हो गया होगा चालीस litre, 42 litres, oh my god. और यहाँ से 420 डॉलर टोटल अपने पास में अमाउंट हो गया है अब 933 डॉलर्स। इसमें से मैं लोन भी पे कर सकता हूँ, बट लोन को एक झटके में खत्म करेंगे, तुम बस सब्र करो। और अंधेरा भी अच्छा खासा हो गया। यहाँ पर सोए या फिर जनरल स्टोर जाकर सोए। यार जनरल स्टोर जाना है, बट जनरल स्टोर जाने के लिए पीछे डिक्की खाली होनी चाहिए, क्योंकि ये बैरल और ये सब सामान के साथ में दो पिग नहीं आने वाले। चलो अब यहाँ पर आ ही गए तो आज थोड़ा सा जंगलों में सो जाते हैं कि नहीं। सुबह सामान रखने के बाद में फिर पिग खरीदने जाएंगे। बस रात को आकर ना कोई सरप्राइज ना दे दे भाई अपने को, वरना बहुत दिक्कत हो जाए। सो जाओ सो जाओ सो जाओ सो जाओ, तुरंत तुरंत सो जाओ, टेंशन लेने का ही नहीं। हो चुकी है दोबारा से प्यारी सी सुबह, ला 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 ला, let is the go. और मैं जेरी कैन में पेट्रोल डाल कर आना भूल गया। हेलो मैडम, कैसी हो? मुझे अर्जेंट में दो फीमेल पिक्स चाहिए, ठीक है। ये मेल है और ये एक दो, ठीक है। मैं तीन परचेस कर सकता हूँ, बट गाड़ी के अंदर लेकर जाने के लिए जगह नहीं है। हाँ तीन परचेस कर सकते हैं बट हम बट तीन नहीं परचेस करना। दो की बात हुई थी, दो हमने खरीद लिए, दोनों की दोनों फीमेल। वेरी वेरी नाइस। अब तुम देखो बस, अब तुम जादू देखना बस कुछ ही दिन में। यार ये दिन निकलते फिर फॉग फॉग हो गया। इधर रेंज के अंदर ना सिर्फ बारिश और फॉग ही चलता है, बर्फ अभी तक गिरी नहीं गेम के अंदर। बर्फ भी गिर जाती तो थोड़ा सा मजा आ जाता ना।
बट ना बर्फ गिर रही नहीं है, इनको बारिश और कीचड़ कीचड़ में पता नहीं क्या मजा आ रहा है। बच्चे लोग आ जाओ नए वाले घर में, भागने की जरूरत नहीं बेटे, भागने की जरूरत नहीं। अंदर को आ, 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 नहीं आ रहा अंदर को, अब आ अंदर को, इधर से आ। अबे क्या हो गया तेरे को, तेरे चक्कर में ना दूसरे बाहर आ जाएगा, मेरा दिमाग मत खराब कर। इधर से आ भागते भागते जल्दी आ, वक्त नहीं है। इधर से कोई है खड़ा हुआ, ये बच्चे है ना, ये और बच्चे हो गए भाई अपने पास, अपने पास और बच्चे हो गए। तू अंदर आना। अरे यार ये क्या ग्लिच हो गया अब तेरा, दो दरवाजे खोलूंगा दूसरे बाहर निकल जाएंगे, मैं गारंटी दे रहा हूँ। दूसरे और बच्चे हो गए भाई, दूसरे और बच्चे हो गए अपने पास में, पक्की बात, कंफर्म कंफर्म कंफर्म। आजा, हाँ भाई दोनों दरवाजे खोलने पड़ रहे हैं तब जाकर ये हो रहा है। अरे क्या है ये, ये क्या है, तुम देख रहे हो एक बार, है ये क्या हो गया? ये इतना बड़ा तो पिग है नहीं कि दो दो दरवाजे खोलने पड़ रहे। अरे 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 नहीं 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 नहीं, गलत डिसीजन नहीं यार, ये ऐसे क्यों परेशान कर रहे। सामने वाली एंट्रेंस से लेकर जाना पड़ेगा। इसीलिए जो बांध के बाहर फेंस लगाते हैं ना, वो इसी लग, वजह से लगाते हैं कि पिग्स ना बाहर ना आ जाए जब ज़्यादा क्वांटिटी उधर खड़ा हुआ है यार कोई, देखो ये हम्म, ये ऐसी सताते रह गए। इधर फैंस का काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी। खिड़की में से देखते उधर के दरवाजे के पास में दो खड़े हुए, यहाँ पर दो तीन खड़े हुए। गोली मार के डराऊँ क्या लोग को, हैं डराया जाओ गोली मार के या फिर रहने दूँ? तूने वक्त नहीं लगाना ठीक है, ऐसे आओ भाग के आओ, अंदर आना। अरे अन, गधे के बच्चे अंदर आना। ये देखो आ ही नहीं रहा, आ ही नहीं रहा भाई। शायद से हो सकता है पीछे वाले दरवाजे से अंदर घुस जाइए, प्लीज प्लीज अंदर आजा, अंदर आजा, अंदर आजा, आजा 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 आजा। आ बस बस जी बस, जैसे भी आया आ तो गया। Finally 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 kitchen ready हो गया। मतलब किचन रेडी मतलब इसका सिर्फ स्ट्रक्चर रेडी हुआ, अभी अंदर फर्नीचर का काम बचा है, सारी मशीनें परचेस करके लेके आनी, उसके लिए पैसे जोड़ने हैं थोड़े से, फिर मशीनें लाकर अंदर सेटअप करना है, उसके बाद में फिर पिक का करना है। टै टै टै। बहुत ज़्यादा मेहनत लग गई है चुटपुट से काम के अंदर आज भाई, कुछ ज़्यादा ही मेहनत लग गई है। बट खैर ये था आज का एपिसोड, कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना, और नए आए हो चैनल पे एंजॉय किया तो please make sure to like and subscribe, क्योंकि इस चैनल पर मैं ऐसे ही बड़े बड़े गेम प्लेस लाता रहता हूँ। अभी और भी नए नए गेम प्लेस चैनल पर आने वाले हैं, तो चैनल को Subscribe करके जरूर रखना। अपडेट्स के लिए भाई Instagram पर फॉलो कर लो, सारी चीज़ों का लिंक तुम्हें नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो चेक जरूर करना। बाकी मिलता हूँ मैं आप सभी से अगले एपिसोड में, जब तक के लिए take care, bye bye, see you. और हाँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में एम स्टॉक का लिंक दे दिया है, तो ज़रूर से चेकआउट करना।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.